Hello everyone, welcome to my channel. और आज हम लोग करने वाले हैं क्लास टेन के social science का model set two term two का, ठीक है, 2022। तो आज का यह जो वीडियो रहेगा वो आज आपको बताया जाएगा कि जो क्लास टेन के जो टर्म टू के जो इस बार एग्जाम होने वाले हैं, अर्थात social science का मॉडल सेट टू आज हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध के समय, प्रथम विश्व युद्ध के बाद विश्व को किस संकट का सामना करना पड़ा था? तो इसको जाएगा आर्थिक क्षति, ठीक है। इसके आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, कहता है जॉबर कौन थे, इसका तात्पर्य उसका कार्य क्या होता था? तो जॉबर कोई पुराना और विश्वासी कर्मचारी होता था। जो जॉबर था वो कोई कर्मचारी था जो कि पुराना कर्मचारी होता था और बहुत ही विश्वासी कर्मचारी होता था। वह अपने गांव से लोगों को लाता था और उसे काम का भरोसा देता था और शहर में बसने के लिए मदद भी करता था, ठीक है। तो ये था जॉबर। जॉबर कौन थे? तो जॉबर कोई पुराना और विश्वासी कर्मचारी होता था जो लोगों को अपने गाँव से लाता था और उसे काम का भरोसा देता था और शहर में बसने के लिए मदद भी करता था। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है, जीवाश्म ऊर्जा के उदाहरण दें। जीवाश्म ऊर्जा के उदाहरण दें। कहता है कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये सभी जीवाश्म ऊर्जा के उदाहरण हैं जो पेड़ पौधे जीव जंतु के मतलब सड़ने गलने से बनते हैं, वही हो गया जीवाश्म ऊर्जा। चलिए इसका देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, कहता है किसी दो राष्ट्रीय राजनीतिक दल का नाम बताएं। पहला हो गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी और दूसरा हो गया भारतीय जनता पार्टी। और भी हैं टोटल सेवन राष्ट्रीय दल है ना, सात राष्ट्रीय पार्टी हैं, जो कि यहाँ पर दो ही पूछा है तो मैंने दो बता दिया है। चलिए इसके नंबर क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। कहता है राजनीतिक दलों के समक्ष वंशवाद की चुनौती क्या है। वंशवाद की चुनौती क्या है, जिससे कि सभी लोग इस वर्ड से वाकिफ होंगे कि आखिर वंशवाद होता क्या है। तो वंशवाद का मतलब होता है ये एक ही फैमिली से जो लोग बिलोंग करते हैं, जैसे अगर इसके पिता हैं, अगर ये फादर है तो इसका बेटा, फिर इसका बेटा, फिर इसका बेटी, कुछ भी करके ये जो चलते रहता है, यही हो गया वंशवाद। अब देखिए जो राजनीतिक दल होते हैं, राजनीतिक दल होते हैं, वो अपना कामकाज पारदर्शी तरीके से नहीं करते हैं। कहने का मतलब इतने अच्छे तरीके से नहीं करते हैं कि जो लोगों के पास सामने रख सकें, दिखा सकें कि हमने ये काम किया, ठीक है। बहुत ही उसमें गलत कार्य करते हैं, मतलब जिसको वो दिखाने में असमर्थ होते हैं। तो पारदर्शी तरीके से नहीं करते, अच्छे तरीके से नहीं करते हैं, इसलिए उच्च पदों पर अपने ही परिवार को या रिश्तेदारों को या नज़दीक के लोगों को आगे बढ़ाते हैं। मतलब ये हुआ कि अपने ही परिवार के, अपने ही फैमिली के लोगों को क्या करते हैं, उच्च पदों पर हमेशा उसके परिवार ही लोग आते हैं, ठीक है। जैसे अगर अध्यक्ष का पद है तो उसका परिवार, अगर उसका बाप अध्यक्ष था तो उसका बेटा अध्यक्ष बनेगा। इस टाइप के मतलब पार्टी में जो होता है वो वंशवाद अधिकतर देखा जाता है। तो इसी चीज़ को मैंने फिर लिख के रखा, छोड़िए उसको। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है वाणिज्य बैंक क्या है। वाणिज्य बैंक उन बैंक को कहते हैं जो धन को जमा करते हैं तथा व्यवसाय के लिए ऋण देते हैं, ठीक है। अगर आप इसको डिटेल से जानना चाहते हैं तो मैंने मुद्रा और साख का बहुत ही डिटेल से पढ़ा है, प्लेलिस्ट में जाकर के देख लें इकोनॉमिक्स में, ठीक है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, फिलहाल यहीं पे इतना ही।
क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन में कहता है वैश्वीकरण क्या है? तो अपने देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ना ही तो वैश्वीकरण कहलाता है। इसका डिटेल्स मैंने पार्ट वन वीडियो मतलब सॉरी सेट वन वीडियो मैंने पहले से पढ़ा रखा है मॉडल सेट वन में, ठीक है। तो वहाँ पे आप इसको अच्छी तरह से समझ सकते हैं। यहाँ पे उतना अच्छी तरह से समझाया नहीं गया क्योंकि वीडियो अधिक लंबा ना हो जाए, इस, इस, इस चीज़ को ध्यान भी रखा गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कॉर्न लॉ से आप क्या समझते हैं? कॉर्न लॉ से आप क्या समझते हैं, ठीक है। अब देखिए कहता है सरकार ने बड़े भूस्वामियों के दबाव में आकर के, जो ब्रिटिश सरकार था वो बड़े बड़े अमीर और अमीर या भूस्वामियों के दबाव में आकर के, प्रेशर में आकर के मक्के के आयात पर रोक लगा दी थी। जिस कानून के तहत ये रोक लगाई थी उसे कॉर्न लॉ कानून कहा जाता है। मतलब कॉर्न लॉ, कॉर्न का मतलब समझिए कि अनाज है, ठीक है, कॉर्न लॉ और लॉ मतलब कानून, ठीक है, कॉर्न का मतलब अनाज और लॉ का मतलब कानून। इसका मतलब हो गया कि अनाज पर जो कानून बना था, क्या बना था, तो मक्के के आयात पर रोक। तो इसको आप शॉर्ट में याद कर सकते हैं कि मक्के के आयात पर जो ब्रिटिश सरकार ने रोक लगाई थी, मतलब बड़े बड़े अमीर और भूस्वामियों के दबाव में आकर के, है ना, जिस कानून के तहत उसी हम लोग, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, कॉर्न लॉ कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है सूरत बंदरगाह अठारहवीं सदी के अंत तक हाशिए पर पहुंच गया था, क्या संक्षेप में उत्तर लिखें, ठीक है, क्यों संक्षेप में उत्तर लिखें। तो यहाँ मैंने लिख के रखा है, कहता है मशीनी युग से पहले, मतलब जब मशीनी का युग नहीं हुआ था तो उस समय की अगर बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय मार्केट पर पूरे वर्ल्ड पर भारतीय सूती कपड़ा का दबदबा रहता था और उस समय सूरत बंदरगाह का बड़ा ही बोलबाला था, मतलब बहुत ही विकास हो रहा था, बहुत ही वहाँ पे निर्यात हो रहा था, वहाँ से वहाँ से अधिक से अधिक निर्यात किया जाता था। लेकिन यूरोपियन कंपनी के आने से, यूरोपियन कंपनी जब भारत आया तो सूरत बंदरगाह में निर्यात कम हो गया। क्यों कम हुआ? क्योंकि सूरत बंदरगाह हाशिए पर चला गया था, क्योंकि सूरत बंदरगाह पर कंपनी का एक अधिकार हो गया था। सूरत बंदरगाह पर कंपनी ने अधिकार एकाधिकार जमा लिया था, इसकी वजह से सूरत बंदरगाह हाशिए पर चला गया और ये जो बंदरगाह था एक प्रकार से हम कह सकते हैं यहाँ पे निर्यात कम हो गया था। इसके आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन क्या है। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है भारत के प्रमुख कोयला क्षेत्र का नाम लिखें, तो झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। चूंकि यहाँ पर कोयला क्षेत्र पूछा गया है, ना कि कोयला खान की पूछा गया है। अगर खान का आता तो इस प्रकार से आप झारखंड में इस तरह से झरिया फेमस है, ठीक है, उसी प्रकार से हर जगह पश्चिम बंगाल में आपका रानीगंज फेमस है, तो हर जगह का अलग अलग अपना एरिया है, मतलब कोयले की खान है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पूछा गया कि कोयला क्षेत्र का नाम बताएं, तो मैंने कोयला क्षेत्र का नाम बता दिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन अगर देखा जाए तो इलेवन में कहता है राजनीतिक दलों के सुधार के उपाय के बारे में बताएं, मतलब जो दल हैं उसको सुधारने के क्या उपाय हैं, ठीक है, सुधारा कैसे जा सकता है। तो पहला पॉइंट मैंने लिखा है दल बदल करने से रोकना, ठीक है, दल बदल करने से रोकना का मतलब जो पार्टी होते हैं, पार्टी के जो लोग विधायक होते हैं, सांसद होते हैं, वो एक पार्टी से दूसरे पार्टी में चले जाते हैं जीतने के बाद, इस चीज़ को रोका जाना है और इस चीज़ को रोकना अनिवार्य कर दिया सरकार ने, तो इसे कहते हैं दल बदल को रोकना, इससे दल सुधर जाएगा, ठीक है, पहला ये हो गया। दूसरा, शपथ पत्र के माध्यम अपने खिलाफ चल रहे आपराधिक मामलों पर संपत्ति का ब्यौरा देना, मतलब संविधान के अनुसार से अनिवार्य कर दिया गया है कि लोगों को अब शपथ पत्र के माध्यम से ये चीज़ बताना है कि आपके खिलाफ में कौन सा केस चल रहा है, कौन आप कितने अपराध किए हैं, कितना केस चल रहा है और आपके नाम पर कितना संपत्ति है, ये सभी चीज़ों का ब्यौरा देना अनिवार्य कर दिया है। तो आप इसके माध्यम से भी ये क्या कर सकते हैं, तो दल को सुधार सकते हैं। तीसरा आता है चुनाव का खर्च सरकार उठाएं। अब ये चीज़ अभी तक लागू नहीं हुआ है, लेकिन हमने अपने से सुधार करने के उपाय मैंने बताया है अपने तौर से कि अगर चुनाव का खर्च सरकार उठाती है तो जो भ्रष्टाचार वो थोड़ा कम हो जाएगा, क्योंकि जो लोग अपने से अधिक पैसा खर्च करते हैं, लोगों को घूस दे करके वोट खरीदते हैं, कम से कम ये तो कम होगा। क्योंकि चुनाव में खर्च करने का अगर अधिकार सरकार को देगा तो सरकार सिर्फ क्या करेगी, प्रचार प्रसार करने तक ही सीमित पैसा खर्च करेगी, उससे अधिक पैसा खर्च नहीं करेगी। लेकिन जब प्रतिनिधि पैसा खर्च करेगी तो वो वोट खरीदने के लिए भी, वोट खरीदने के लिए भी पैसे खर्च करेगी, प्रचार प्रसार में अनाप पैसा खर्च करेगी, अंधाधुंध पैसा खर्च करेगी। भ्रष्टाचार के कारण लोग पैसे के लालच में आकर के बिक जाते हैं, तो कम से कम ये तो कम होगा। आइए इसके बाद देखते हैं, राजनीतिक दल में महिलाओं की एक तिहाई टिकट जरूर दें। मतलब अगर दल को सुधारना है ना, तो जो दल होते हैं उसमें एक नियम होना चाहिए कि भैया जो महिला हैं उसको, ए, मतलब एक तिहाई टिकट जरूर दें, मतलब तीन भाग में एक भाग महिला को भी टिकट मिलनी चाहिए, ठीक है, मतलब ये नियम होनी चाहिए। अगर देखा जाए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तो लोकतंत्र किस प्रकार का वैध शासन व्यवस्था है? जो लोकतंत्र है, लोकतंत्र ये किस प्रकार से, अ, वैध शासन का व्यवस्था है? तो हम कह सकते हैं कि लोकतंत्र ही सरकार की वैधता को संभव बनाता है, क्योंकि अगर बताइए, अगर इसमें जनता चुनती है, जो जनता होती है वो क्या करती है, जनता ही सरकार को चुनती है ना। तो जनता मान लीजिए वोट के माध्यम से चुनी तो उसका वैलिडिटी होता है कि भैया आप पाँच साल तक रहिएगा, ठीक है, पाँच साल तक, चार साल तक, तीन साल, जो भी है, मतलब एक वैलिडिटी बना दिया कि आप आपको पाँच साल तक ही रह सकते हैं, उसके बाद फिर आपको चुनाव जीतना पड़ेगा, तब आपकी वैलिडिटी फिर बढ़ेगी, ठीक है। मतलब आपको वैलिडिटी बढ़ाने के लिए मतलब पचपन साल में प्रत्येक बार आपको चुनाव लड़ना पड़ेगा और जीतना होगा। अगर हारिएगा तो फिर आपको त्याग पत्र मतलब हट त्याग पत्र दे करके जाना पड़ेगा। तो वही चीज़ मैंने शॉर्ट में लिखा है कि लोकतंत्र ही सरकार की वैधता को संभव बनाता है, क्योंकि जब कोई भी सरकार अल्पमत में होती है, मतलब उसकी वोट कम होती है, तो उसे त्यागपत्र देना पड़ता है, उसकी वैधता समाप्त हो जाती है। अगली बार तब वो सरकार बनती है, अगली बार तब वो सरकार बनती है जब चुनाव में अपना बहुमत प्राप्त कर लेती है, ठीक है। अगली बार वो कब जीते, अगली बार अगर जीत गई, चुनाव अच्छे बहुमत ले आए, तब वो नई सरकार बना सकती है। यही प्रक्रिया सरकार की वैधता पर मुहर लगाती है, केवल लोकतंत्र में ही ये संभव है, मतलब राजतंत्र वगैरह में नहीं है। कहने का मतलब ये है कि अगर यदि अगर यदि मान लीजिए दो हज़ार बीस में चुनाव हुआ, ठीक है, अगर आप इसमें जीत गए तो पाँच साल तक रहेंगे, और फिर पाँच साल के बाद जब दो हज़ार पच्चीस आएगा, ठीक है, तो फिर अगला बार चुनाव होगा, मतलब वैलिडिटी आपका खत्म हो गया। अब अगर फिर आप जीतेंगे तब आपका वैलिडिटी बढ़ेगा, और अगर हार गए तो आपको त्यागपत्र दे के छोड़ना पड़ेगा। तो यही चीज़ वहाँ चीज़ मैंने लिखा था।
आइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। तो कहता है विकास में ऋण की भूमिका का विश्लेषण कीजिए। विकास में जो डेवलपमेंट होता है उसमें ऋण की क्या भूमिका है, मतलब लोन से कैसे लोग, लोन किस प्रकार से मदद करता है डेवलप करने में, मतलब विकास करने में। कहता है विकास में ऋण की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। विकास में ऋण की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है क्योंकि कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति ऋण लेकर नया कारोबार शुरू कर सकता है, नए नए बिजनेस कर सकता है, नए नए फैक्ट्री खोल सकता है, उससे बहुत सारा मुनाफा कमा सकता है, वस्तुओं का व्यापार कर सकता है, है ना। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि उसकी आय जो होगी वो पहले से अधिक वृद्धि हो जाएगी और उसका जो जीवन होगा, जीवन स्तर बहुत ही अच्छा सुधर जाएगा। इसलिए हम कह सकते हैं कि देश के विकास के लिए ऋण की बहुत महत्व, बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है। क्योंकि मान लीजिए आपके पास पैसे नहीं हैं और आपने पचास हज़ार बैंक से लोन लिया और इस पचास हज़ार से आपने एक लाख रुपया कमाया, ठीक है, तो क्या आपका जीवन स्तर नहीं सुधरेगा? क्या आपका जो देश के विकास में भूमिका नहीं होगा वृद्धि में? एकदम विकास कर रहे हैं आप, देश के विकास कर रहे हैं, देश का विकास होगा, ठीक है, लोगों का भी विकास होगा। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो विकास है वो ऋण के, ऋण की भूमिका का महत्वपूर्ण, ऋण का भूमिका होता है विकास में। अगर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं तो लिखा है ऋण की शर्तों का उल्लेख करें। कहता है ऋण लेने वाले, ऋण लेने वालों को बैंक में अपनी आय प्रमाण पत्र देना पड़ता है। जो ऋण लेने वाले हैं उसको बैंक में अपनी आय प्रमाण पत्र देना पड़ता है कि आपकी इनकम क्या है, आपकी इनकम क्या है। अगर आप, अगर आप जॉब में हैं तो भैया आप अपना इनकम पर इनकम प्रमाण पत्र देंगे, आपका सैलरी स्लिप दीजिएगा उससे मिल जाएगा। लेकिन अगर नहीं है तो आपको देना पड़ेगा कि भैया हम खेती से इतना रुपया कमाते हैं, पचास हज़ार पच्चीस हज़ार कमाते हैं, ठीक है। उस हिसाब से आपको ऋण लेने वाले के लिए गारंटर होना आवश्यक है। मतलब आप कुछ भी कीजिए लेकिन आपको गारंटर तो मांगेगा ही, एक दो गारंटर आपको मांगेगा ही, गारंटर तो लेगा ही, बिना गारंटर का नहीं देगा। इसके बाद नंबर थ्री देखिए, तो सिक्योरिटी के रूप में बैंकों में कुछ कागजात जमा करना पड़ता है। जैसे अगर मान लीजिए आप होम लोन ले रहे हैं तो घर का जो कुछ का, का, कागज़ पत्र देना पड़ेगा। अगर आप कुछ कोई दूसरा लोन ले रहे हैं, केसीसी लोन ले रहे हैं, तो भैया आपको ज़मीन का कागज़ देना पड़ेगा। या अगर कोई बिजनेस लोन ले रहे हैं लेकिन अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर आपके पास ज़मीन है तो ज़मीन दिखा करके, एक बहुत बड़ा चीज़ होता है ज़मीन, अगर आपके पास ज़मीन है जिसका कागज़ दिखा करके उसके हिसाब से आप उस हैसियत के हिसाब से आप लोन ले सकते हैं। तो ये इस प्रकार हो गए ये जरूरी कागजात। तो आपने देखा अगर आपको लोन चाहिए तो सबसे पहले इनकम प्रमाण पत्र देना होगा, इसके लिए गारंटर लाना होगा और नंबर थ्री सिक्योरिटी के रूप में कागजात जमा करना होगा। अगर हम देखें क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का तो लिखा है खाद्य उपलब्धता पर तकनीकी के प्रभाव को दर्शाने के लिए इतिहास से दो उदाहरण दें। ठीक है, तो पहला मैंने लिख के रखा है, कहता है यातायात और परिवहन के साधनों में काफ़ी सुधार किया गया, जैसे तेज चलने वाली गाड़ियां बनाई गई। मतलब कि यातायात और परिवहन के साधनों में अच्छा खासा सुधार किया गया है, जैसे कि तेज चलने वाली गाड़ियां बनाई गई है ताकि जल्दी से पहुंच सके।
नंबर टू में लिखा है 1870 तक अमेरिका से यूरोप तक मांस का निर्यात नहीं किया जाता था। 1870 के दशक तक क्या होता था कि अमेरिका से यूरोप तक मांस का निर्यात नहीं होता था। अब क्यों नहीं होता था? क्योंकि उस समय मांस का निर्यात करने के लिए उचित तकनीकी नहीं था, मतलब ऐसा कोई टेक्नोलॉजी नहीं था। क्योंकि अगर मांस काट के उतना तो ले जाते हैं तो फिर मांस आ, मतलब उस खराब हो जाएगा ना, सड़ गल जाएगा। तो वही लिखा है कि पानी के जहाज़ों में जब रेफ्रिजरेशन की तकनीकी लग गई, मतलब जब फ्रिज वगैरह लगाया गया, तो जिससे जल्द खराब होने वाली चीज़ें अब लंबी दूरी तक ले जाया जा सकता था। तो ये था आपका दो तकनीकी, एक तो भैया यातायात और परिवहन के साधनों में सुधारा गया, और दूसरा जो पानी जहाज़ था उसमें रेफ्रिजरेशन का तकनीकी का प्रयोग करके जो मतलब एक बहुत लंबी दूरी तक यात्रा तक आप उसको ले जा सकते हैं जो मांस वगैरह होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखें तो लोकतंत्र में राजनीतिक दलों की विभिन्न भूमिकाओं की व्याख्या करें। देखिए भूमिका का मतलब इसका कार्य पूछ रहा है, भूमिका मतलब इसका कार्य पूछ रहा है, ठीक है। इसका काम क्या होता है, इसको बहुत ही ईजी वे में आपको बात कराते हैं, टेंशन नहीं लेना, ठीक है। अब इस वीडियो में हम इतना फास्ट क्यों बोल रहे हैं, इतना जल्दी क्यों बोल रहे हैं, आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इसका मैंने मॉडल सेट वन सेट वन मैंने निकाला था, जो कि फोर्टी थ्री करीब फोर्टी थ्री मिनट का लंबा वीडियो बन गया था, मतलब उसमें मैंने बहुत ही डीप समझाया था, ठीक है। तो हुआ कुछ यूँ ही कि बहुत सारे बच्चों के मन में सवाल आता है कि इतना लंबा वीडियो लोग नहीं देखना पसंद करते हैं, ठीक है, भले ही उसमें बहुत अच्छे तरह से समझाया गया हो, है ना। आखिर आजकल के यूट्यूब में होता है क्या ना कि अगर आप बहुत डीप में पढ़ा दीजिएगा ना तो उसमें बच्चे रुचि नहीं लेते हैं, ठीक है। और अगर आप जितनी ज़रूरत है लोगों का अगर उतना ही हल्का सा बोल के अगर पार कर देते हैं तो बच्चे उसमें ज़्यादा ध्यान देते हैं और उसमें ज़्यादा व्यूज आते हैं, ठीक है। तो आखिर हम लोग उस टाइप पे वीडियो बनाते हैं जिसमें बच्चे ज़्यादा देखना पसंद करें, ना कि जिसमें ज़्यादा बच्चा ना देखें। तो इसीलिए मैं इसको शॉर्ट शॉर्ट बना रहा हूँ, मतलब फास्ट बना रहा हूँ, ताकि बच्चे को लगे कि मैं 10 या 12 मिनट में एक मॉडल सेट कंप्लीट कर दिया, ठीक है। हाँ, लेकिन अगर डिटेल समझना हो तो आपको फिर हमारे चैनल में प्लेलिस्ट में जाकर के ये सभी क्वेश्चन का आंसर आपको मिल ही जाएगा, वहाँ पे जाकर के आप देख कर सकते हैं, ठीक है। और अच्छे तरीके से याद भी कर सकते हैं, बस एक वीडियो देखिए और आपका याद हो जाएगा, ये गारंटी है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कहता है कि लोकतंत्र में राजनीतिक दलों की विभिन्न भूमिकाओं की व्याख्या करें। तो पहला है, मैंने क्या बताया, अगर आपको भूमिका पूछा मतलब कार्य पूछा है, ठीक है, कार्य इसका काम क्या है। तो भैया कोई भी दल है, कोई भी पार्टी, उसका काम क्या था, सबसे पहला काम है तो भैया चुनाव लड़ना। अगर चुनाव नहीं लड़ेगा तो फिर उस पार्टी का कोई मतलब ही नहीं रहेगा, फिर पार्टी क्यों बनाए बताओ, चुनाव लड़ना। अगर चुनाव जीत गया तो क्या बनाएगा, सरकार बनाएगा, और सरकार बन गया तो कानून भी बनाएगा, ठीक है, लोगों के भलाई के लिए अच्छे अच्छे कानून भी बनाएगा। और अगर चुनाव हार गया तो विपक्षी के रूप में कार्य करेगा। मतलब अगर आप हार गए हैं तो जो जीता हुआ है क्या कीजिए, उसके कार्यों पर नजर रखिए कि क्या अच्छा कार्य कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। अगर अच्छा गलत कार्य कर रहा है तो उसका विरोध कीजिए, यही विपक्षी का काम, ठीक है। अब लास्ट में है नीतियों और कार्यक्रमों को मतदाताओं के सामने रखना, कि जब आपको पता होगा जब लोग वोट मांगने के लिए जाते हैं ना तो अपना अपना कोई ना नीति या कार्यक्रम के बारे में बताते हैं, मतलब कुछ ऐसे नीति के बारे में बताते हैं जिससे आपको लगता है कि हाँ यार इस सरकार को वोट देना चाहिए, ये हमारे, ये नीति हमारे लिए अच्छा लगा। जैसे मान लीजिए झारखंड सरकार ने कहा, हेमंत सोरेन ने जब वोट मतलब लेने की बारी था तो उसने कहा कि हम 1932 के खतियान को लागू करेंगे, ठीक है। मैं ये कहा हम 1932 के खतियान को लागू करेंगे, हम लोगों को बहुत सारा रोजगार देंगे युवाओं को। तो मान लीजिए ये इस चीज़ को, इस नीति को देखते हुए युवाओं ने खूब उसको मतलब अच्छे बहुमत से उसको जिताया और हम कह सकते हैं कि इस प्रकार से इस नीति के कारण वह जीता, ठीक है, कि 1932 खतियान लागू करेंगे। अब मान लीजिए इसी चीज़ को हम लोग कहते हैं नीति या कार्यक्रम, मतलब हम वोटर्स के साथ ये चीज़ रखते हैं और उससे वोट मांग के ले जाते हैं और उसके बाद क्या करते हैं पता नहीं। आइए 17 की बात करें तो दूसरे देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियां किस प्रकार उत्पादन या उत्पादन पर नियंत्रण स्थापित करती है, जो बहुराष्ट्रीय कंपनी होती है वो किस प्रकार से उत्पादन करती है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर वर्ड आया बहुराष्ट्रीय कंपनी। बहुराष्ट्रीय कंपनी होता क्या, तो आइए हम आपको बताते हैं कि बहुराष्ट्रीय कंपनी किसे कहते हैं या क्या होता है। कहता है वैसे कंपनी जिसका रजिस्ट्रेशन एक देश में होता है लेकिन वह अपनी वस्तु का उत्पादन या बिक्री अन्य देशों में करती है, उसे बहुराष्ट्रीय कंपनी कहते हैं, जैसे Coca Cola, Samsung, Sony, Tata Motors, Cadbury chocolate इत्यादि। तो आपने देखा बहुराष्ट्रीय कंपनी का मतलब क्या हुआ, तो कोई भी कंपनी जिसका रजिस्ट्रेशन तो एक देश में होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन कितने देश में होना चाहिए, एक ही देश में, जिसका रजिस्ट्रेशन एक देश में हो लेकिन वस्तु का उत्पादन और बिक्री मतलब उत्पादन या बिक्री वो कोई भी देश में कर सकता है, अनेक देशों में कर सकता है, ठीक है, इसी को कहते हैं बहुराष्ट्रीय कंपनी, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल में भैया कोका कोला, ठीक है, Samsung, Sony, Tata Motors, Cadbury chocolate इत्यादि। अब ये रही बात भैया आपका कि जो बहुराष्ट्रीय कंपनी की परिभाषा था, लेकिन यहाँ पूछा गया उत्पादन के बारे में, तो आइए हम इसको बताते हैं डिटेल से। कहता है बहुराष्ट्रीय कंपनी दूसरे देशों में उत्पादन इकाई स्थापित करती है, सही बात है, विशेष रूप से जहाँ पर बाजार नज़दीक हो और लागत है ना, कम लागत पर कुशल और अकुशल श्रम आदि उपलब्ध हो। मतलब बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ वैसे जगह अपना फैक्ट्री स्थापित करती है, है ना, जहाँ पर क्या मिल जाए, बाजार नज़दीक हो और श्रम मतलब जो मजदूर हैं वो आसानी से उपलब्ध हो जाए सस्ते में, ठीक है। और दूसरा लिखा है बहुराष्ट्रीय कंपनी उत्पादन के लिए ऑफिस खोलती है, कार्यालय खोलती है और कारखाना का भी स्थापित करती है। वैसे जगह में बताएं कि नहीं जहाँ पे सस्ता मजदूर मिले और बाजार नज़दीक मिले और भी सारे चीज़ संसाधन नज़दीक हो, अच्छे और सस्ता हो, तो वहीं पे खोलेगा। नंबर थ्री जगह देखा बहुराष्ट्रीय कंपनी विभिन्न देशों के स्थानीय कंपनी के साथ आ, मतलब उत्पादन करती मिल करके, कई बार तो स्थानीय कंपनी को खरीद कर उत्पादन प्रसार कर लेती है। जैसे मान लीजिए कि भारत में कोई कंपनी है, भारत में मान लीजिए भारत में कोई कंपनी चल रहा है, ठीक है, मान लीजिए अजंता कंपनी जो चप्पल बनाती है, अजंता कंपनी। अब हुआ कुछ यूँ ही, मतलब बाहर से कंपनी आई और देखा कि यार अजंता कंपनी था बहुत ही फेमस था, लेकिन चलिए हम इससे मिल के जुल के काम करते हैं। तो अगर ये मिलजुल के कार्य किया तो अच्छी है, अगर ये मिलना जुलना नहीं चाह रहा तो ये कहेगा ठीक है आप मतलब उसको खरीद लेगा, और इसको खरीदने के बाद वो क्या करेगा, वो फिर अच्छे तरीके से इसका प्रचार प्रसार करके मतलब अच्छा खासा उत्पादन और बिक्री कर लेगा। अगर 18 देखा जाए तो कहता है प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि का वर्णन करें, ठीक है। निर्वाह का मतलब यह कि आपका जीवन यापन करना, ठीक है, जीवन यापन करने के लिए जो खेती करते हैं वही जीवन निर्वाह। कहता है जीवन निर्वाह मतलब जीवन के लिए सिर्फ गुजर बसर करना है आपको, गुजर काटना है। वैसे कृषि जिससे किस अपने परिवार के भरण पोषण के लिए ही किया जाता है, मतलब ऐसा कृषि, वैसा कृषि वैसा खेती जिसे आप अपने परिवार के भरण पोषण के लिए ही करते हैं तो उसे हम जीवन निर्वाह कृषि कहते हैं। इसे, <clears throat> इसे प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि भी कहते हैं। इस प्रकार की <clears throat> इस प्रकार की जो खेती है या जो किसान होता है वह मानसून पर निर्भर करता है। अब कहता है जो उसके खेत होते हैं वह प्राकृतिक उर्वरा पर निर्भर करता है तथा यह खेती परिवार के सदस्यों के सहायता से की जाती है। इसमें छोटे से जमीन का टुकड़ा होता है जिसमें सिर्फ अपना परिवार के पेट पाला जा सकता है, मतलब भरण पोषण के लिए किया जाता है। इसे कहते हैं प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि। मतलब आप ये कह सकते हैं कि प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि में क्या होता है, एक छोटे से भूखंड होता है जिसमें लोग अपने परिवार के या अपने के लिए भरण पोषण के लिए खेती करते हैं और इस खेती में कोई मजदूर नहीं लगाता है, अपने परिवार के सदस्य खुद होते हैं, ठीक है। और इसमें जो प्राकृतिक वर्षा होता है उस पर निर्भर होता है, मानसून पर निर्भर होता है, उर्वरता होता है, ये प्रकृति की उर्वरता पर निर्भर करता है, मतलब ज़्यादा ऐसा वो सब उतना उर्वरक मतलब नहीं डाल पाते हैं, नहीं कर पाते हैं। तो इस प्रकार से देखा यह है जीवन निर्वाह कृषि। शॉर्ट में समझ जाता है तो अपने परिवार के भरण पोषण के लिए जो खेती की जाती है उसे प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि कहते हैं। हाँ, I hope आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट जरूर करें। इतना शेयर करें कि अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचे और इस प्रकार से आपका जो set one, set two, set three, set four, set five सारा आपको डिटेल से मिलता जाएगा, ठीक है। और हाँ, जो आप देख रहे हैं मैप वाला जो क्वेश्चन नंबर उन्नीस छूट रहा है, ये आपके लिए स्पेशल वीडियो आएगा, ठीक है। मतलब वैसा वीडियो नहीं जैसे तैसे आपको बता रहे हैं, नहीं, इसके लिए एक स्पेशल वीडियो लाएंगे जिसमें से आपको हम ये वादा करते हैं कि भैया आपको अगर एग्जाम में अगर मैप से कोई भी सवाल पूछेगा तो उसमें आपका पाँच नंबर फाइव मार्क्स कन्फर्म आएगा तो आएगा। बस सिर्फ हमारे वीडियो को देखिएगा और नंबर पक्का आएगा, ठीक है। उसके लिए हम आपको बेसिक से बताएंगे, मैप में बेसिक से बताएंगे। सबसे पहले स्टेट का नाम कराएंगे, फिर उसमें कहाँ पे क्या है उसके बताएंगे, उसके बाद आपको भरने के लिए बताएंगे। देखिएगा आप अच्छे तरीके से कर पाइएगा, ठीक है।